ये जो क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है ना, ये क्वेश्चन ये कक्षा दस का है, अध्याय हमारी चार है, जिसका नाम है द्विघात समीकरण। तो बेसिकली जो अपन इस अध्याय के बारे में पढ़ रहे हैं, द्विघात समीकरण के बारे में, और इसके इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कर रहे हैं। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन में आज का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर बीस है। इससे पहले अपनों ने एक से लेके उन्नीस क्वेश्चन कर चुके हैं। यदि वो वीडियोस आपने नहीं देखी है तो आप उनको जाके देख सकते हैं, ठीक है। और इससे पहले हमने इस अध्याय की जो पहली वीडियो है उसमें मैंने आपको बेसिक इस अध्याय के बारे में बताया। यदि वो वीडियोस आपने नहीं देखी है तो उसको भी आप जाके देख सकते हैं, ठीक है। आज का क्वेश्चन नंबर बीस है हमारा। देखो क्या है ये, देखो इसका सॉल्यूशन करते हैं पर के का मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए x बराबर दो द्विघात समीकरण तीन x square minus k x minus दो बराबर जीरो का एक मूल है, ठीक है। अपन को के का मान बताना है, ठीक है, के का मान बताना है जिसके लिए x बराबर दो द्विघात समीकरण का एक मूल है। अब देखो द्विघात समीकरण का मूल है तो देखो द्विघात समीकरण होती है x की घात कितनी, दो। यदि किसी समीकरण में x की अधिकतम घात दो है या चर पद की अधिकतम घात दो है तो उसे द्विघात समीकरण कहते हैं। और द्विघात समीकरण है तो उसके कितने मूल आएंगे, दो मूल आएंगे। अपनों को एक मूल दे रखा है x बराबर दो। अब देखो ये x बराबर दो दे रखा है ना, तो कुछ मत करो, x की जगह दो रख दो। तो देखो यहाँ रखूंगा मैं, लिख देता हूँ पहले द्विघात समीकरण में x बराबर दो रखने पर, तो देखो तीन x है तो x की जगह कितना रखा, दो। तो देखो ये दो रखा मैंने, दो की घात कितनी है, दो माइनस के, एक्स की जगह कितना रखा, दो, तो ये दो माइनस ये दो बराबर जीरो, ठीक है। तो देखो तीन, दो की घात दो का मान कितना होता है, देखो दो की घात दो, दो की घात दो को क्या लिख सकते हैं अपन, दो गुणा दो। देखो यहाँ समझना, दो की घात दो का मतलब होता है दो गुणा दो, और इसको अपन लिख सकते हैं दो गुणा दो को चार, तो यहाँ आ जाएगा चार, ये माइनस के को दो से गुणा करेंगे तो दो के और ये माइनस दो बराबर जीरो। तीन को चार से किया तो बारह माइनस दो के माइनस दो बराबर जीरो। अब देखो बारह में से दो घटाए तो कितने बचे? देखो ये बारह है प्लस के और ये दो किसके हैं? माइनस के। तो इस बारह में से दो घटाएँगे तो कितने बचेंगे? दस माइनस दो के बराबर ज़ीरो। अब ये दो के हैं किसके हैं? माइनस के, तो इसको इधर लेके आऊँगा तो किसके हो जाएँगे? प्लस के। तो देखो दस बराबर दो के, ठीक है, ये माइनस के दो के थे, इधर आगे तो किसके हो गए? प्लस के। अब देखो दो और के के बीच में किसका चिन्ह है? गुणा का। मुझे के का मान निकालना है तो ये दो गुणा में है तो कहाँ चले जाएँगे? भाग में। तो देखो के दो के बराबर है अपना दस, तो के बराबर आ जाएगा अपना दस बटे दो, और दस में दो का भाग देंगे कितना आएगा? पाँच। तो के का मान आ गया अपना पाँच। तो के का मान ही निकालना था, यही अपना आंसर है, ठीक है। तो कुछ नहीं करना था, ये x बराबर दो दे रखा था ना, इसको इस समीकरण में रखना है बस, x की जगह दो रखना है और इसको सोल्व कर देना है, जिसमें आपका k का मान आ जाएगा। बस सिंपल सा था, इतना सही तो था ये क्वेश्चन। बस x बराबर दो रखो समीकरण में और k का मान ज्ञात कर लो, ठीक है। और ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में, ठीक है। अब देखो आगे अगला क्वेश्चन है अपना क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, इक्कीस, ठीक है। देखो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना, ये आज के जो दोनों क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर बीस और क्वेश्चन नंबर इक्कीस, ये दोनों के दोनों इंपॉर्टेंट है। ऐसे क्वेश्चन पूछने की संभावना ज़्यादा होती है ना। अब देखो इसको सोल्व करते हैं अपन, ठीक है। तो देखो क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर इक्कीस, द्विघात समीकरण अपनी चार एक्स स्क्वायर प्लस चार अंडर रूट तीन एक्स प्लस तीन बराबर जीरो का विविक्त कर ज्ञात कीजिए और फिर मूलों की प्रकृति ज्ञात कीजिए, ठीक है। अब देखो ये विविक्तिकर क्या होता है मैं बता देता हूँ। विविक्त कर इसको बोलते हैं इंग्लिश में डिस्क्रिमिनेंट। क्या बोलते हैं? डिस्क्रिमिनेंट। और इसको दर्शाते हैं कैपिटल डी से। किससे दर्शाते हैं? कैपिटल डी से। इसका सूत्र होता है B square minus four A C, ये इसका सूत्र होता है B square minus four A C. विविक्तिकर जिसको इंग्लिश में बोलते हैं डिस्क्रिमिनेंट, डी से कैपिटल डी से दर्शाते हैं। और जो इसका सूत्र होता है वो होता है B square minus four A C, ये सूत्र होता है इसका, ठीक है। अब देखो अपनों को ये ज्ञात करना है तो इसके मान रखने पड़ेंगे। अभी बी ए सी के मान कहाँ से मिलेंगे? तो यहाँ से मिलेंगे। अब देखो मैं बताता हूँ आपको, ए क्या होता है? एक्स स्क्वायर का गुणांक, ठीक है, गुणांक मतलब अब देखो जो एक्स स्क्वायर के आगे जो लिखा हुआ है ना वो ए का मान होता है, तो ए बार ए का मान हो गया अपना चार, एक्स स्क्वायर के आगे क्या लिखा हुआ है चार, तो ये चार। बी जो होता है वो एक्स का गुणांक, गुणांक मतलब जो गुणा में है एक्स के, तो देखो एक्स के गुणा में क्या है चार अंडर रूट तीन, तो बी का मान हो गया अपना चार अंडर रूट तीन। अब देखो सी, सी होता है बिना एक्स वाला, बिना एक्स वाला, या फिर जिसको अपन बोल सकते हैं अचर पद, पद। तो बिना एक्स वाला कौन सा है तीन, तो ये तीन, सी का मान हो गया अपना तीन। अब बस ये ए ए बी सी के मान इसमें रखो, तो देखो ठीक है, बी का मान कितना है चार अंडर रूट तीन, तो ये चार अंडर रूट तीन और इसकी घात कितनी दो, माइनस चार, ए का मान कितना है चार, तो ये चार, सी का मान कितना है तीन, तो ये तीन। अब देखो चार अंडर रूट तीन है ना, अब देखो ये इसको सोल्व कर रहा हूँ, यहाँ पे देखना, इसको इधर सोल्व कर देता हूँ, चार अंडर रूट तीन और इसकी घात दो, तो इसको अपन ऐसे भी लिख सकते हैं, घात दो है ना, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं चार की घात दो और अंडर रूट तीन की घात दो। तो ध्यान रखना चार की घात दो तो होता है चार गुणा चार, चार की घात दो का मतलब क्या होता है, देखो चार की घात दो का मतलब होता है चार गुणा चार, और चार गुणा चार कितना होता है चार चौक सोलह, तो इसको तो लिखूंगा सोलह। ध्यान रखना ये घात दो से ये अंडर रूट कट जाएगा, ध्यान रखना घात दो से अंडर रूट कट जाएगा, तो बचेगा क्या तीन, तो ये गुणा तीन, सोलह को तीन से गुणा करूँगा सोलह दिया अड़तालीस, तो देखो यहाँ आ गया मेरा, इसको सोल्व करने पर कितना है अड़तालीस, ये माइनस चार को चार से गुणा किया तो सोलह, देखो चार को चार से गुणा करूँगा सोलह, और सोलह को तीन से करूँ गुणा करूँगा तो क्या आएगा अड़तालीस, तो देखो अड़तालीस में से अड़तालीस घटाऊंगा तो कितना बचेगा जीरो, तो मतलब डी का मान कितना है मेरा जीरो। डी का मान निकालना था विविक्तिकर, तो विविक्तिकर का मान आ गया अपना जीरो। ठीक है, अब देखो द्विघात समीकरण का विविक्तिकर ज्ञात कीजिए, तो विविक्तिकर अपनों ने ज्ञात कर लिया, और मूलों की प्रकृति ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो मूलों की प्रकृति ज्ञात करने का भी यही सूत्र होता है, जब डी का मान, डी का मान जीरो से बड़ा, देखो जीरो से बड़ा मतलब जिसकी तरफ मुंह खुल रहा है वो बड़ा है, डी बड़ा है, तो जीरो से बड़ा, जब मूलों का मान, ठीक है, जब विविक्तिकर का जो डी का जो मान है वो जीरो से बड़ा है, जैसे एक दो तीन दस बीस सौ पचास, ऐसे धनात्मक संख्या आए, डी का मान क्या है जीरो से बड़ा, धनात्मक संख्या आए, तो मूलों की प्रकृति कैसी होगी, मूलों की प्रकृति, प्रकृति होगी वास्तविक, वास्तविक और भिन्न भिन्न। मूल कैसे होंगे? वास्तविक, वास्तविक लिखा है ना, वास्तविक व भिन्न भिन्न होंगे, भिन्न भिन्न मतलब मूल अलग अलग होंगे, वास्तविक भी होंगे और जो मूल है वो अलग अलग होंगे, ठीक है। अब यदि डी का मान जीरो से छोटा है, जीरो से छोटा मतलब माइनस पाँच, माइनस सात, माइनस ग्यारह है ना, माइनस सौ, माइनस एक हज़ार, माइनस दस हज़ार, ऐसा कुछ भी माइनस में आए डी का मान, तो मूलों की प्रकृति होगी काल्पनिक। काल्पनिक मूल कैसे होंगे? काल्पनिक वह भिन्न भिन्न होंगे, अलग अलग होंगे भिन्न मूल, है ना। देखो मूल कैसे होंगे? काल्पनिक होंगे, वह भिन्न भिन्न प्रकृति के होंगे, मतलब अलग अलग होंगे मूल, भिन्न भिन्न होंगे, ठीक है। तो देखो डी का मान यदि जीरो से बड़ा, जैसे प्लस वाला है तो मूल, मूलों की प्रकृति कैसी होगी? वास्तविक और भिन्न भिन्न होंगे। और यदि डी का मान नेगेटिव आए, मतलब ऋणात्मक आए, तो मूल कैसे होंगे? काल्पनिक व भिन्न भिन्न होंगे। अब यदि डी का मान जीरो आ जाए, जैसे इसमें आया हुआ है, ठीक है, डी बराबर जीरो ऐसा आ जाए, है ना, डी का मान जीरो आए तो मूल कैसे होंगे? ध्यान रखना मूलों की प्रकृति के मूल बराबर होंगे, बराबर होंगे, ठीक है। तो देखो मूलों की प्रकृति क्या है, तो यहाँ पे अपन लिख सकते हैं मूल बराबर होंगे। मूल क्या होंगे? मूलों की प्रकृति में क्या लिख सकते हैं? मूल बराबर होंगे, ठीक है। बराबर की जगह आप समान भी लिख सकते हो, मूल समान होंगे, समान होंगे, ठीक है। तो आई होप ये जो दोनों क्वेश्चन है आपको पूरे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना, आई होप पूरा वीडियो आपको समझ में आया होगा। इस वीडियो के लिए इतना ही है, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चल रहे हैं, तो बस इस वीडियो के लिए इतना ही खूब है ना। अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ मिलते हैं। Thank you.